Winnings winnings winnings, जी हाँ दोस्तों, बैक टू बैक विनिंग्स। इस साल कमाल के रिजल्ट रहे हैं IPL में भाई, प्रॉफिट ही प्रॉफिट कमाया है, काफी जबरदस्त रिजल्ट आए हमारे भाई लोगों को पता है, जो भाई लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं यूट्यूब पे, साथ ही साथ में टेलीग्राम पे, क्योंकि टेलीग्राम पे फाइनल टीम भी आता है और अपडेट जो भी रिजल्ट होता है सारा चीज शेयर करता हूं, आप लोग भी जाके चेक कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम पे। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया और पहले कमेंट में मैंने पिन कर दिया है। IPL में जैकपॉट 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 लगवाया है। चलिए आज के मैच की प्रेडिक्शन कर लेते हैं फटाफट से। Kolkata Knight Riders versus Mumbai Indians के बीच में 60th match 7:30 बजे खेला जाएगा और ये मैच ईडन गार्डन्स में खेला जाने वाला है, मतलब कोलकाता के होम ग्राउंड पर। और कोलकाता इसमें भाई फेवरेट हो सकता है, दोनों ही अगर मैं बात करूं स्ट्रॉन्ग टीम है, कोलकाता थोड़ा सा ज्यादा फेवरेट हो सकता है। क्या क्या चांसेस है, क्योंकि स्पिन को मदद मिलता है, तो कौन कौन से खिलाड़ी इंपॉर्टेंट होंगे उसके बारे में बात करते हैं और मैं आप लोगों को बता दूंगा कि कौन से आपके लिए ट्रम्प पिक्स होंगे, क्योंकि ग्रैंड लीग आप लोग देख रहे हो कितने जबरदस्त रिजल्ट आ रहे हैं और ग्रैंड लीग में पंटर्स को इस्तेमाल करना पड़ता है, बड़े खिलाड़ी को ड्रॉप करना पड़ता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का प्रेडिक्शन फटाफट से। तो पूरा देखिएगा वीडियो, समझिएगा, तभी आप लोगों को सब चीज पता चल जाएगा और आप भी हमारी तरह विनिंग कर सकते हैं। क्या देखने को मिल रहा है पिच पे? रन्स रन्स रन्स, बहुत सारे रन देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ में स्पिनर्स का बोलबाला रहता है और डेथ ओवर्स में जो बॉलर्स बॉलिंग करवाते हैं उनको विकेट ज़्यादा मिलते हैं, ठीक है। और इस मैच में भी आपको शायद से 3-4 विकेट लेते हुए दिख जाए बॉलर्स, तो आप लोग कैप्टन भी कर सकते हो, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर से। ऑन एन एवरेज स्कोर 165 का रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं इस ग्राउंड पर लास्ट मैच की अगर मैं बात करूं 153 दिल्ली ने बनाया, वहीं पे देख सकते हो 3 विकेट के साथ में। यहां पर देखो 9 विकेट गिरे थे ना, मैंने कहा ना 3 से 4 विकेट मिलने के चांसेस बन रहे हैं भाई। इस वेन्यू पे यहां पर विकेट नहीं मिले थे। ओवरऑल देखो रन बहुत ज्यादा पड़ रहे हैं, ठीक है, रन अच्छे पड़ते हैं। यहां पर भी देखो चेज 16 ओवर में चेज हो गया और 3 ही विकेट गिरा था, ठीक है, रन बढ़िया होता है। साथ ही साथ में यहाँ पर स्पिनर्स को भी 44 विकेट मिले हैं लास्ट 10 मैच में, 67 पेसर्स को मिले हैं। कौन से इंपॉर्टेंट होंगे इसके बारे में बात करेंगे। अभी अगर KKR की बात करूँ तो आप देख सकते हैं 33 मैच में से 10 मैच जीता है। वहीं पे MI की बात करें मुंबई इंडियंस, तो 33 मैच में से 23 मैच जीत चुके हैं। हेड टू हेड के आंकड़े देखेंगे तो मुंबई इंडियंस के ज़्यादा अच्छे हैं। KKR क्या फेवरेट है, क्या क्या मुश्किलें हो सकती हैं, वो सारा चीज़ कवर करके बता रहा हूँ। देखो दोनों ही टीम ना एक ही किस्म के, कहीं ना कहीं एक ही किस्म से है। अब देखो फेवरेट मुंबई भी हो सकता, मतलब विन जो है मुंबई भी कर सकता है, लेकिन होम ग्राउंड का एडवांटेज KKR को है, तो उसका थोड़ा सा एक्स्ट्रा एडवांटेज है, क्योंकि दोनों अगर मैं बात करूं दोनों सेम पैमाने में हैं और किसी को एडवांटेज ज़्यादा है तो चांसेस भी वहीं पर बन जाते हैं विनिंग की, ठीक है। बाकी KKR मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छा स्ट्रॉन्ग बैकअप बैक ले सकता है इस मैच में और काफ़ी बढ़िया कर सकता है। बाकी मुंबई इंडियंस भी टीम अच्छा है, बाद में बात करेंगे, कहेंगे भाई कंफ्यूज कर रहे हो, कोई बात नहीं, आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। फाइनल जो भी टीम होगा मैं टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में है और फर्स्ट कमेंट में मैंने पिन कर दिया, ध्यान में रखिएगा। यही एक आसान तरीका है, दूसरे तरीके से आप जुड़ेंगे तो शायद फ्रॉड चैनल पर जुड़ जाए, क्योंकि बहुत सारे फ्रॉड चैनल मेरे नाम से बने हुए हैं। तो अब बात कर लेते हैं हमारी टीम में इंपॉर्टेंट कौन कौन से हैं। सबसे पहले प्लेइंग 11 की बात कर लेते हैं। सुनील नारायण खेल रहे हैं, बहुत अच्छे फॉर्म में है, ज़रूर रखिएगा, कैप्टनसी के भी अच्छे चॉइस रहते हैं। पी सॉल्ट मस्ट पिक है, काफ़ी बेहतरीन फॉर्म में नजर आ रहे हैं। अंगरीश रघुवंशी ठीक ठाक पिक है, बढ़िया करा है अगर मैं बात करूँ।
क्या रन देखने को मिल रहा है, कौन से बॉलर्स इनको परेशान करेंगे उसके बारे में भी बात करेंगे। श्रेयस अय्यर ठीक ठाक पिक है स्मॉल लीग का, वेंकटेश्वर अय्यर, रिंकू सिंह, रसल खेलने वाले हैं, रमनदीप सिंह खेलने वाले हैं, मिचेल स्टार्क खेलने वाले हैं, हर्षित राणा खेलने वाले, वरुण चक्रवर्ती और वैभव अरोड़ा। अब बात कर लेते हैं कौन से टीम फ्लॉप हो सकते हैं, ठीक है, कौन से प्लेयर्स फ्लॉप हो सकते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर से देख लूँ फ्लॉप होने के चांसेस किस किस के हैं, ठीक है। दोस्तों रोहित शर्मा यहाँ पर से है, ईशान किशन है, बहुत बेहतरीन भाई, फ्लॉप होने के चांसेस मतलब समझ लीजिए टॉप ऑर्डर जो बॉलर है ना उनकी पिटाई हो सकता है बढ़िया से। फर्स्ट इनिंग में जो भी मतलब बॉलिंग करवाने आएंगे वहां तो आपको पिटाई देखने को, कोई भी एक टीम में ऐसा हो गया भाई बॉलिंग जो है ना, मैं बार बार कह रहा हूँ 3 से 4 विकेट निकाल सकता है। मतलब यह है कि शुरुआत के जो ओवर्स हैं जो करवाएंगे वहां पिटाई है और लास्ट में डेथ ओवर्स में विकेट है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कौन कौन से अच्छे रहेंगे। रोहित शर्मा, ईशान किशन, नमनदीर खेल रहे, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, हार्दिक पांड्या, टिम डेविड, साथ ही साथ में अंशुल कंबोज खेल रहे हैं, AK-47, ठीक है, नुजवान तुषारा, पीयूष चावला, जसप्रीत बुमराह, निहाल बदेरा। दोस्तों अब इंपॉर्टेंट कौन है, अब देख लो, अगर मैं बात करूं KKR अगर बैटिंग करता है ना, पहले KKR अगर बैटिंग करता है तो ध्यान में रखिएगा कौन कौन फ्लॉप हो सकते हैं। नुवन तुषारा फिर से फ्लॉप हो सकते हैं अगर पहले इनिंग में बॉलिंग करवा रहे हैं। ध्यान में रखिएगा बॉलिंग में फ्लॉप हो सकते हैं। क्यों, मैंने आपको पहले ही बताया टॉप ऑर्डर पे विकेट जाने के चांसेस कम रहते हैं, क्योंकि सुनील नारायण और पी सॉल्ट भाई 100 बना जा रहे हैं, 10-10 ओवर पे विकेट ही नहीं गवा रहे हैं। तो यहाँ पर नुवन तुषारा पे हो सकता है अगर शुरुआत में होगा, डेथ में करवा दिया तो अलग बात है। फ्लॉप कौन होंगे, नुवन तुषारा हो सकते हैं ऐसे कंडीशन में। जसप्रीत बुमराह बहुत बेहतरीन चॉइस, डेथ में करवाएंगे तो मस्ट पिक है क्योंकि डेथ ओवर्स के बॉलर हैं, ठीक है, वहां विकेट मिलने के चांसेस ज़्यादा है। इसके बाद में ऐसे कंडीशन में अगर आपको दिखे कि पहले इनिंग में बॉलिंग करवा रहे हैं तो कौन और अच्छे हो सकते हैं, हार्दिक पांड्या ठीक ठाक हो सकते हैं। हार्दिक पांड्या भी आपको ओवर करके दे रहे हैं, वो क्या है शुरुआत में भाई पिटाई हो सकती है लेकिन बाद में हो सकता है विकेट निकाल जाए, ठीक है, एक ये है। पीयूष चावला काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है। पीयूष चावला का क्या करवा रहे हैं, देखो लेफ्ट हैंडी को बहुत परेशान करते हैं पीयूष चावला, और सामने लेफ्ट हैंडी है, ठीक है, बहुत सारे लेफ्ट हैंडी है, नारायण को ले लो, ठीक है, उसके बाद में आप यहाँ पर से वेंकटेश्वर अय्यर, तो यहाँ पर से देख सकते हो कितने सारे लेफ्ट हैंडी है भाई, ठीक है, नारायण हो गए, वेंकटेश्वर अय्यर हो गए, रिंकू सिंह हो गए, ठीक है, तो भाई लेफ्ट हैंडी है तो पीयूष चावला एक इंपॉर्टेंट हो गया। तो आपको मैंने 3 पिक बताए, पीयूष चावला, ठीक है, दूसरा हो गए आपके लिए जसप्रीत बुमराह, ये दो खिलाड़ी, साथ ही साथ में हार्दिक पांड्या, ये 3 इंपॉर्टेंट होंगे ऐसे कंडीशन में। बैट्समैन कौन से रखेंगे, सुनील नारायण रखेंगे, पी सॉल्ट रखेंगे, श्रेयस अय्यर रखेंगे ऐसे कंडीशन में, और रसल को भी रखेंगे, बैकअप करेंगे क्योंकि बॉलिंग करवा सकते हैं। मिचेल स्टार्क, देखो मिचेल स्टार्क की भी बात कर लेते हैं भाई, पिटाई होने की संभावना है क्योंकि बार बार वही बात बता रहा हूँ, शुरुआत में ओवर करवा देंगे। देखो हालांकि मिचेल स्टार्क और आपको दिख जाएंगे रोहित शर्मा, रोहित शर्मा फंसते हैं लेफ्ट हैंडी पे, ध्यान में रखिएगा, left arm pacers, second inning में बॉलिंग करवाएंगे विकेट निकाल सकते हैं, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग करते हैं तो ऐसे कंडीशन में थोड़ा स्ट्रगल हो सकता है अगर रोहित शर्मा बढ़िया खेल गए तो। आप कहोगे भाई आपने तो भाई गेम बना लिया अपना, आप कह रहे हो कि रोहित शर्मा खेल गए तो क्या ही बात करें। अब देखो रोहित शर्मा क्या है ना, हिटिंग के लिए जाने जाते हैं, वो हिट मतलब पहले ही ओवर में मारना चालू कर देते हैं, और करना भी चाहिए क्योंकि सारे टीम कर रहे हैं तो आप भी करिए। लेकिन ऐसे कंडीशन में देखो मिचेल स्टार्क के अगर रोहित शर्मा, अगर MI का पहले बैटिंग आ जाए तो ऐसे कंडीशन में मिचेल स्टार्क के परफॉर्मेंस की कम उम्मीद कर सकते हैं हम लोग, ठीक है। और यहाँ एक रिस्क लेके ट्रम्प रख सकते हैं इनके जगह पे। हर्षित राणा मस्ट पिक रहेंगे, डेथ में बॉलिंग करवाएंगे, इस मैच के लिए इंपॉर्टेंट है हर्षित राणा क्योंकि डेथ में जा रहे हैं। वरुण चक्रवर्ती लेग ब्रेक करवा रहे हैं, सामने की बात कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट कितने हैं, इंपॉर्टेंट यार राइट हैंडी रसल भी है, ठीक है। तो देखो रसल को तो विकेट मिल जाएगा, यहाँ पर इंपॉर्टेंट कितने हैं, ईशान किशन लेफ्ट हैंडी है, इनके सामने वरुण चक्रवर्ती इनको फंसा सकते हैं, बाकी तिलक वर्मा फंस सकते हैं इनके बॉलों पे, ठीक है। तो थोड़े से आपके लिए कौन हो गए, वरुण चक्रवर्ती। अब ये होम ग्राउंड पे भाई ये विकेट निकाल ही देता है, ध्यान में रखिएगा। तो मैंने आप लोगों को बता दिए कौन कौन से प्लेयर्स हैं। जसप्रीत बुमराह इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, और सेकंड इनिंग में अगर बॉलिंग आता है तो नुवन तुषार आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। फर्स्ट इनिंग में ड्रॉप कर सकते हो। Piyush Chawla first inning second inning दोनों में रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आगे, वरुण चक्रवर्ती। वरुण चक्रवर्ती भी सेम है भाई, पहले फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग दोनों में रख सकते हो वरुण चक्रवर्ती को। हर्षित राणा दोनों इनिंग में रहेंगे, ठीक है, दोनों इनिंग में काफी बढ़िया करके देंगे। जसप्रीत बुमराह भी दोनों इनिंग में रहेंगे। बाकी वरुण चक्रवर्ती के बारे में बोल दिया, दोनों इनिंग में बढ़िया चॉइस रहेंगे। चलिए अब बात कर लेते हैं हमारे स्मॉल लीग में कौन कौन से पिक्स है, वो आप लोगों को यहाँ इस टीम की तरफ से तो बता चुका हूँ। बाकी इस टीम की तरफ से रोहित शर्मा, ईशान किशन अच्छे चॉइस है, फर्स्ट इनिंग बैटिंग में तो आप लोगों को रखना पड़ेगा, चॉइस ही नहीं है। सूर्य कुमार यादव इंपॉर्टेंट रहेंगे, काफी बढ़िया भाई, बढ़िया बैटिंग भी कर सकते हैं और आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टनसी भी ट्राई कर सकते हो। तिलक वर्मा पे रिस्क लेना होगा क्योंकि सामने जो है अगर मैं बात करूं वरुण चक्रवर्ती है तो उनके सामने थोड़ा सा फंस सकते हैं, लेकिन इस साल अच्छे करके दिए हैं, हो सकता है वहां पर वरुण चक्रवर्ती को ओवर ना आए और यहाँ एक अच्छा खासा कर जाए, क्योंकि यहाँ पर ईशान किशन के सामने अगर 2-3 ओवर कर गए तो ऐसा कुछ है। बाकी यहाँ पर से बात कर लेते हैं, हार्दिक पांड्या मस्ट पिक है और यहाँ पर से पीयूष चावला और जसप्रीत बुमराह, बस यही कुछ प्लेयर्स हैं जो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, ठीक है। सुनील नारायण दोनों इनिंग के लिए मस्ट पिक है, सुनील नारायण पी सोल्ट दोनों इनिंग के लिए मस्ट पिक है, स्मॉल लीग में रखेंगे। अंग्रीश को आप लोग ग्रैंड लीग में रख सकते हो, अच्छे आंकड़े हैं, वो आपकी मर्जी है आप किसको रोटेट करना चाह रहे हो। श्रेयस अय्यर मस्ट पिक है, फर्स्ट इनिंग में काफ़ी बेहतरीन रहेंगे, ठीक ठाक परफॉर्मेंस दे जा रहे हैं फर्स्ट इनिंग बैटिंग में, बढ़िया बैटिंग करके दे सकते हैं, आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। सेकंड इनिंग में की बात करें तो सेकंड इनिंग में यार एक रिस्क ले सकते हो, लेकिन ठीक ठाक ही रहेंगे यार, चेस भी कर जाते हैं ना, बढ़िया रखेंगे आप लोग, ठीक है। वेंकटेश्वर अय्यर को मिस कर रहा हूँ यहाँ पर 1 रन, और यहाँ पर देखिए हेड टू हेड में भाई 80 का एवरेज है, 5 मैच में 320 रन, मुंबई के खिलाफ वेंकटेश्वर अय्यर बहुत बढ़िया कर जा रहा है। अब देखो पीयूष चावला के सामने ऐसा ना हो कि जल्दी विकेट गवा दे, इस वेन्यू पे भी 21 का एवरेज है। आप लोगों डिफरेंशियल ग्रैंड लीग के इसमें रोटेट करिए, ये हमेशा पंटर का काम करता है, ठीक है। तो रोटेशन करिए, हो सकता है पीयूष चावला को विकेट ही ना दे, ठीक है। रिंकू सिंह 5 मैच में 14 फंसे हुए हैं, वेन्यू पे अच्छे आंकड़े हैं, लेकिन इस बार मौका भी नहीं मिल रहा, नहीं ट्राई कर रहे हैं। रसल मस्ट पिक रहेंगे भाई, बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही तरफ से, और बॉलिंग में अगर मैं बात करूं विकेट मिलने के चांसेस भी बन रहे हैं। और नमनधीर सिंह की बात करूं, अभी के लिए तो नहीं ले पा रहा हूं, 25 रन यहाँ बनाए हैं, अभी के लिए जगह नहीं बना पा रहा हूँ। बाकी मिचेल स्टार्क सिंपल सा बोल चुका हूँ, 5 मैच में 5 विकेट, एक मैच में 4 विकेट, हेड टू हेड में काफ़ी बढ़िया रहा है, 4 विकेट निकाल के दिया था। सेकंड इनिंग में ज़्यादा किफ़ायती होंगे, फर्स्ट इनिंग में आप चाहो तो एक रिस्क ले सकते हो, और स्मॉल लीग में तो यार लोग ट्राई करेंगे, आप लोग देख लेना, क्योंकि रोहित शर्मा क्या है ना भाई, विकेट गवा दे रहे हैं, बात यहाँ है कि विकेट मिल जा रहा है तो रखना सेफ रहेगा। बाकी आप लोग एक आध टीम में रिस्क जरूर लीजिए। बड़े खिलाड़ियों की बात कर रहा हूँ भाई, हर्षित राणा भाई हर मैच में विकेट निकाल के देता है, तो ज़रूर रखिए अपनी टीम में, ठीक है। वरुण चक्रवर्ती 7 मैच में 7 विकेट, 14 मैच में 19 विकेट, रेगुलर विकेट मिल रहा है, रख के चलिए, बहुत बढ़िया बॉलिंग करवा रहे हैं। वैभव अरोड़ा को अगर मैं बात करूं भाई, विकेट्स तो नहीं मिल रहे, अगर डेथ में आते हैं तभी मिल पाएगा, नहीं तो मैं नहीं मिल पाएगा, तो आप लोग देख लीजिएगा, अगर डेथ में बॉलिंग करवा रहे हो तभी रखिए। और रोहित शर्मा की बात कर लेते हैं। और देखो वैभव अरोड़ा आपके लिए ना ट्रम्प हो सकता है, क्योंकि अगर मैं बात करूँ मिचेल स्टार्क पहले ओवर करवा देंगे, ठीक है, नहीं यार वैभव अरोड़ा भी ठीक ठाक ही रहेंगे, एवरेज रहेंगे, और डेथ में आएंगे तो ही किफायती हो पाएंगे। रोहित शर्मा मस्ट पिक रहेंगे, 39 का एवरेज है, 53 का एवरेज इनका भी है, बढ़िया रहेंगे। ईशान किशन भी भाई फॉर्म भले ही खराब आया हो लास्ट 2 मैच में, इस मैच में रखेंगे, बैकअप करने वाले हम लोग, बैक करने वाले हैं, ध्यान में रखिएगा, स्मॉल लीग में रखेंगे, ठीक है। नुवन धीर को मैं रख नहीं रहा हूँ अभी के लिए। हाँ ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो क्या। ग्रैंड लीग की बात करो तो भाई देखो कुछ परफॉर्मेंस आए नहीं, वो आपकी मर्जी, आप लोग क्या करना चाहते हो। कभी भी कोई भी छोटा बल्लेबाज भी कभी कभी बड़ा खेल जाता है, वो लक की बात होगा। सूर्य कुमार यादव मस्ट पिक रहेंगे, ठीक ठाक पिक है, ठीक है। तिलक वर्मा देखो 4 मैच में 78 फंस गए ना KKR के सामने, फंस सकते हैं इस मैच में भी। हार्दिक पांड्या की बात कर लेते हैं, मस्ट पिक रहेंगे, 41 का एवरेज है, साथ ही साथ में बॉलिंग करवाएंगे, मस्ट पिक रहेंगे। टिम डेविड अभी के लिए जगह नहीं बना पाएंगे भाई लोग, ठीक है। आ जा मेरे भाई, कहाँ निकल गया, टिम डेविड हो गया। चलिए AK-47 को नहीं ले रहे हैं। पीयूष चावला देख सकते हो भाई, 2 मैच में 2 विकेट, ठीक ठाक एवरेज विकेट्स मिलने के चांसेस है, रख के चल सकते हैं आप लोग, खासकर सेकंड इनिंग में किफायती हो सकते हैं। जसप्रीत बुमराह मस्ट पिक है, ठीक है। इसके बाद में नुवन तुषारा ड्रॉप कर सकते हो। हेड टू हेड में देखो एक मैच में 3 विकेट जरूर निकाल के दिया, सेकंड इनिंग में करता है। देखो ये लास्ट मैच की अगर मैं बात करूँ, विकेट तो मिल गए यार। अब क्या है ना कि अगर KKR कुछ गलत शॉट्स ले ले तो भाई विकेट मिल जाता है, कभी कभी ऐसा हो भी जाता है कि गलत शॉट्स ले लिया या फिर रिस्क ज़्यादा ले लिया, नुवन तुषारा इसमें विकेट निकाल ही देता है। तो आपकी मर्जी है, देखो क्या करना चाहते हो वो आपका है। मैं शायद से रिस्क ले जाऊँ, लेकिन सेकेंड इनिंग में फिर से चाहूँ तो बैकअप कर सकता हूँ, देखते हैं उससे बड़ी बढ़िया भी कोई पिक हो रहेगा तो वो भी ट्राई करेंगे, ठीक है। बाकी हेड टू हेड का अच्छा आंकड़ा देखने को मिला है। ये आपके सामने प्लेयर्स बैटल है, इस पर ज़्यादा मत जाइए, टीम के बाद मैं आपको समझा दूंगा क्या करना है, ठीक है। चलिए प्लेयर्स बैटल भाई मैं भरोसा नहीं करता हूं, आप लोग चाहें तो फिर बता दीजिएगा कमेंट में, मैं आपको शेयर कर दूंगा, ठीक है।
चलिए टीम कंपोजिशन देख लेते हैं फटाफट से। पी सॉल्ट और ईशान किशन दोनों ही अच्छे चॉइस है, स्मॉल लीग में रहेंगे। ग्रैंड लीग में किसी एक पे रिस्क लेके आप चाहो तो नुवन तुषारा को ले सकते हो, वो आपकी मर्जी है क्या करना चाहते हो। वो फर्स्ट इनिंग सेकंड इनिंग आपको जैसा लगता है। देखो फर्स्ट इनिंग में तो रखना ही पड़ेगा, पी सॉल्ट हो गए, ईशान किशन फर्स्ट इनिंग में तब भी रखना पड़ेगा, ठीक है। सूर्य कुमार यादव, श्रेयस अय्यर, तिलक वर्मा के जगह पे भाई रोहित शर्मा लेना पड़ेगा, ध्यान में रखिएगा, तिलक वर्मा के जगह पे रोहित शर्मा लेना पड़ेगा, भले ही हार जाओ कोई दिक्कत नहीं है, रोहित शर्मा ही रहेंगे, ठीक है। सुनील नारायण मस्ट पिक है, रसल मस्ट है, हार्दिक, ये तीनों भाई मस्ट पिक है। यहां पर ये दोनों मस्ट पिक है, ये दोनों मस्ट पिक है, स्मॉल लीग की मस्ट पिक है। जसप्रीत बुमराह मस्ट पिक है, हर्षित राणा मस्ट पिक है। रह गए वरुण चक्रवर्ती, ये भी यार दोनों इनिंग में निकाल ही जाएगा, तो ये खिलाड़ी भी बढ़िया है। अब चॉइस क्या बन रहा है, सिर्फ और सिर्फ तिलक वर्मा के जगह पे आपको रोटेशन करने का और एक विकेट कीपिंग सेशन में किसी एक के साथ रोटेशन करने का। चाहो तो श्रेयस के जगह पे भी ये तीन खिलाड़ी पे आप, तीन क्या यहां पर पी सॉल्ट भी आप जा सकते हो, वो आपकी मर्जी आप क्या करना चाहते हो। ये चार खिलाड़ी पे से ज्यादा चांसेस तो हम लोग तिलक वर्मा पे लेंगे। बाकी बात कर लेते हैं, अगर एक ये तो स्मॉल लीग में हम लोगों को पता है यार ठीक ठाक टीम है, रोहित शर्मा आ गए तो हमारा काम बन गया। लेकिन रोहित शर्मा के जगह पे भी, रोहित शर्मा और ईशान किशन के जगह पे आपको करना है रोटेशन, ठीक है। रोटेशन कैसा करना है वो आपकी मर्जी है, आप किसको ट्राई करना चाह रहे हो, नुवन तुषारा लेना चाह रहे हो किस, या फिर बैट्समैन लेना चाह रहे हो, या फिर यहाँ पर से पीयूष चावला लेना चाह रहे हो, वो आपकी मर्जी है आप क्या करना चाहते हो। थोड़े से पंटर्स, जो पंटर्स का काम कर रहे हैं उनको ले सकते हो, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को कुछ पंटर्स आप लोगों को ऑलरेडी बता दिए हैं, तो ये सब ट्राई कीजिए। बाकी स्मॉल लीग की टीम आप लोग हमारे टेलीग्राम पे मिल सकता है आपको, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, फर्स्ट कमेंट में पिन करके दे दिया। इस साल भाई रिकॉर्ड्स बहुत ज़बरदस्त रहे हैं, काफ़ी कमाल की विनिंग किए हैं, तो आप लोग जाके टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, पहले कमेंट में भी मैंने पिन कर दिया, ध्यान में रखिएगा। इस वीडियो में मैंने वो मज़ा क्यों नहीं दिलाया, क्योंकि भाई मैं ट्रैवल करने वाला हूँ, तो ये वीडियो मैं पहले शूट कर रहा हूँ, देखता हूँ रिजल्ट क्या आने वाला है आज के मैच का, तो इसलिए वो मज़ा नहीं आया, क्योंकि मैच होता है उसके बाद में मैं मज़ा भी करता हूँ, क्योंकि भाई रेगुलरली जीतते हैं। आज मज़ा इसलिए नहीं कर पाए क्योंकि मुझे पता नहीं है भाई रिजल्ट क्या आएगा, ठीक है। तो मैं आपको back winnings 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 back to back winnings भाई नहीं बता पा रहा हूँ आज, ठीक है, क्योंकि मैं मैच चल रहा है, अभी देखता हूँ कैसा रिजल्ट है। बाकी लव you all, इसी तरीके से आप लोग विन करते रहिए, कमाल करते रहिए। टेलीग्राम का लिंक आपको आपके सामने भाई वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट कमेंट में मैंने पिन कर दिया, बाकी कमेंट करिए आप लोग। लव you all, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद जय भारत। परसों का वीडियो जो है ना, परसों का वीडियो थोड़ा लेट आ सकता है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में।